नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है pradeep chauhan और आप देख रहे हैं मेरा चैनल khabarhaat। बात समझनी है तो पूरी सुननी होगी और उसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना होगा। और अगर आपने चैनल पहले से सब्सक्राइब कर रखा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, कहते हैं कि किसी भी टीम का कप्तान उतना ही हासिल या उतना ही सक्षम या उतना ही काबिल साबित होता है जितनी कि उसकी टीम। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि अच्छे कैप्टन के साथ-साथ उसके पास टीम भी बहुत अच्छी हो। देखिए, कोई भी खेल हो, कोई भी खेल हो, उसमें अहम क्या होता है? उस टीम में सबसे अहम होता है जोश। जब टीम पूरे जोश में होती है, जब जोश से लबरेज होती है, तो उस वक्त उस टीम के अंदर जीतने का सबसे ज़्यादा जज्बा होता है। उस वक्त जो कैप्टन होता है या जो कोच, कोच या मैनेजर होता है, वो क्या करता है? सबको मालूम है कि किसी न किसी टीम में कैप्टन के अलावा एक और ऐसा खिलाड़ी होता है जो औरों से हटके या औरों से बढ़कर होता है और उसी के आसपास टीम का ताना बाना बुना जाता है। इसलिए कोच और जो कैप्टन है वो कोशिश करते हैं कि उस मेन खिलाड़ी के आसपास ऐसी टीम चुनी जाए जो उस टीम के अंदर उस वक्त जोश है, जोश से लबरेज जो टीम है, उस जोश को वो जीत में कन्वर्ट कर पाए। इसलिए बहुत अहम हो जाता है कि उस वक्त कौन से खिलाड़ी कहाँ फिट बैठ रहे हैं, कितने काम आ रहे हैं, वो चुने जाएं। अब क्योंकि हिंदुस्तान में बात क्रिकेट की ज़्यादा होती है तो मैं आपको क्रिकेट के एग्जाम्पल से समझाता हूँ। बात 1996 की, अगर आपने किसी ने देखा हो, 1996 का जो क्रिकेट वर्ल्ड कप था उसमें किसी ने भी नहीं सोचा था कि श्रीलंका वो क्रिकेट वर्ल्ड कप जीतेगी। लेकिन श्रीलंका की टीम में उस वक्त इतना जोश था कि उन्होंने कहा कि क्यों ना क्रिकेट की परिभाषा ही बदली जाए। इसलिए उस टीम में एक अहम खिलाड़ी था अरविंद डिसिल्वा, लेकिन उसके आसपास कैप्टन अर्जुना रणतुंगा ने एक ऐसी टीम चुनी जो जोश से लबरेज थी और जिन्होंने क्रिकेट खेलने का तरीका ही बदल दिया। उन्होंने डिफेंसिव क्रिकेट नहीं खेला बल्कि अटैकिंग क्रिकेट खेला और नतीजा आपके सामने है कि फाइनल में ऑस्ट्रेलिया को हराकर श्रीलंका विश्व चैंपियन बन गई। वही इस वक्त भारत की राजनीति में हो रहा है। आपको मालूम है कि एक तरफ ऑस्ट्रेलिया जैसी फॉर्मिडेबल टीम है बीजेपी, जो मैदान में एक जो उसका मेन खिलाड़ी है उसके आसपास वो इतना अहम खिलाड़ी है, इतना धुरंधर खिलाड़ी कि उसके आसपास पूरी टीम टिकी हुई है और उसके एक खिलाड़ी के सहारे पूरी टीम मैच जीतती जा रही है। लेकिन दूसरी तरफ एक ऐसी टीम है जो एक वक्त में विश्व चैंपियन हुआ करती थी या जो देश की चैंपियन हुआ करती थी, लेकिन वक्त ने उसको नीचे गिराया। लेकिन आज अपने सिर्फ एक स्टार खिलाड़ी की परफॉर्मेंस की वजह से टीम में इतना जोश, इतना उत्साह आ गया है कि टीम अब कोई भी मैच जीतने के लिए तैयार है। तो ऐसे में इस वक्त उस टीम के लिए बहुत क्या ज़रूरी है? उस टीम के लिए ज़रूरी है कि उस एक खिलाड़ी के आसपास जो बाकी खिलाड़ी टीम में चुने जाएं वो भी ऐसे चुने जो उस खिलाड़ी की परफॉर्मेंस को इन्हेंस करे, उस खिलाड़ी की परफॉर्मेंस का साथ दें। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ कांग्रेस की।
जब मैं ऑस्ट्रेलिया के साथ बीजेपी को कंपेयर करता हूं तो इस वक्त डार्क हॉर्स है या जिसको आप कहते हैं छुपा रुस्तम, वो कांग्रेस है। कांग्रेस का स्टार खिलाड़ी आपको मालूम है कौन है, जिसने पिछले पाँच महीने में पूरी गेम बदल दी, 2024 की पूरी गेम बदल दी, भारत की राजनीति का फिलहाल जो नक्शा है वो बदल दिया, वो है राहुल गांधी। राहुल गांधी ने बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस करी है। अब बहुत ज़रूरी है कि जो टीम के कैप्टन हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, वो अपनी टीम ऐसी चुने कि इस खिलाड़ी के आसपास वो टीम ऐसी परफॉर्मेंस दे कि इस खिलाड़ी को, इस खिलाड़ी पे पूरी टीम का बोझ ना आए, बल्कि ये खिलाड़ी सूत्रधार बने आपकी टीम की जीत का और बाकी खिलाड़ी उनके साथ-साथ कंट्रीब्यूट करें और 2024 का मैच जीतकर पार्टी की झोली में डालें। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि मल्लिकार्जुन खड़गे जब अपनी टीम चुने तो उसमें यह तय करें कि किन खिलाड़ियों की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है टीम में, या किन खिलाड़ियों के बगैर या उन्हें बाहर बिठा के, बेंच पे बिठा के भी टीम अच्छा परफॉर्मेंस कर सकती है। ये चुनना बहुत ज़रूरी है मल्लिकार्जुन खड़गे के लिए और साथ ही जो कांग्रेस की सिलेक्शन कमेटी है उसके लिए, क्योंकि देखिए आप जानते हैं कि इसी सारे ताने बाने पर डिपेंड करता है कि जो कांग्रेस का भी जोश है वो जोश कैसे बरकरार रहता है। इसीलिए मैंने भी आज कुछ खिलाड़ियों को चुना है जो मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि टीम में शामिल होने चाहिए, खड़गे की टीम में शामिल होने चाहिए, क्योंकि ये राहुल गांधी को बहुत ज़बरदस्त तरीके से सपोर्ट कर सकते हैं। ये जो खिलाड़ी मैंने चुने हैं, इन खिलाड़ियों के चुनने की वजह एक ये भी है कि जो कांग्रेस का उदयपुर अधिवेशन हुआ था उसकी एक बात है, वो भी जो है इस सिलेक्शन के, अगर इनकी सिलेक्शन होती है तो वो बात भी सही साबित होती है। और वो उदयपुर डिक्लेरेशन की बात थी कि युवाओं को और महिलाओं को, युवाओं और महिलाओं को पार्टी संगठन में तरजीह दी जाएगी। जो मैं आज सात खिलाड़ी चुन के लाया हूँ, अगर इनको खड़गे साहब की टीम में शामिल किया जाता है तो उदयपुर के उस अधिवेशन की बात भी रह जाती है। और साथ ही इन्होंने जो काम अब तक किया है वो राहुल गांधी को 2024 की लड़ाई जीतने में मददगार भी साबित होंगे। देखिए, ये हम सब जानते हैं कि इस महीने के आखिर में यानी 24, 25, 26 फरवरी को छत्तीसगढ़ के raipur में कांग्रेस का अधिवेशन होना है। इस अधिवेशन में मल्लिकार्जुन खड़गे को विधिवत रूप से कांग्रेस के अध्यक्ष पद का जो चार्ज है वो सौंपा जाएगा और साथ ही कांग्रेस के जो वर्किंग कमेटी है उसके सदस्य भी खड़गे साहब को चुनने होंगे, यानी खड़गे साहब को अपनी पूरी टीम चुननी होगी, क्योंकि अभी तक खड़गे साहब ने जो सैंतालीस लोगों की एक स्टीयरिंग कमेटी बनाई है जिसमें बहुत सारे बड़े-बड़े सारे नेता शामिल हैं, आप ये समझ लीजिए, वो फिलहाल कांग्रेस को चला रहे हैं। लेकिन अल्टीमेटली खड़गे साहब को इस अधिवेशन के दौरान अपनी टीम चुननी होगी और उस टीम में सीडब्ल्यूसी मेंबर भी होंगे और दूसरे सदस्य भी होंगे। इसलिए मैं कह रहा हूं कि इस चुनाव में, इस चयन प्रक्रिया में बहुत माथापच्ची करनी पड़ेगी खड़गे साहब को और उनकी टीम को।
क्योंकि इस वक्त कांग्रेस के लिए अच्छी टीम चुनना इसलिए भी ज़रूरी है कि जो आपका ओपोनेंट है इस वक्त, जो सबसे बड़ी पार्टी है या जो सबसे बड़ी टीम है बीजेपी जिसको कह रहे हैं, वो आए दिन नो बॉल पे नो बॉल, नो बॉल पे नो बॉल करती जा रही है और आपको फ्री हिट का चांस दे रही है। कभी ये बीबीसी पे, बीबीसी के ऑफिस पे रेड करके नो बॉल करके चांस दे रही है आपको, कभी आपको अडानी के मुद्दे पे नो बॉल का चांस दे रही है, कभी आपको बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री बैन करके चांस दे रही है, कभी राहुल गांधी की टी शर्ट पे सवाल उठा के आपको नो बॉल करके चांस दे रही है, तो कभी उनके कंटेनर पे सवाल उठा के, यानी आए दिन आपको नो बॉल मिल रही है उस तरफ से और आपको सिर्फ फ्री हिट है, छक्के पे छक्के मारने। अब इस छक्के मारने के लिए छक्के मारने वाले खिलाड़ी भी आपको टीम में लेने पड़ेंगे ताकि ये जो नो बॉल है ये वेस्ट ना हो, तभी आप 2024 का मैच जीत पाएंगे। इसलिए मुझे लगता है कि इन जो टीम खड़गे साहब चुन रहे हैं उसमें जो मेरा पहला नाम है उसमें मेरा ऐसा नाम है जो आप में से बहुत सारे लोग उस नाम को चाहते हैं और वो पहले से भी कांग्रेस की टीम में है, लेकिन मुझे लगता है कि इस बार ज़्यादा अहम तरीके से उस खिलाड़ी को आना पड़ेगा टीम में। उस खिलाड़ी को अहम रोल में क्यों आना पड़ेगा? क्योंकि आपको मालूम है कि राहुल गांधी ने कोई भी पद लेने से पहले ही मना कर दिया है और सोनिया गांधी तकरीबन सेमी रिटायरमेंट एज पे उस पे स्टेज पे चली गई हैं, वो भी शायद कोई पद ग्रहण ना करें जो एक्टिव जिसमें रहना पड़े। तो इसलिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि इस परिवार के इस खिलाड़ी को ना सिर्फ टीम में लिया जाए बल्कि बहुत अहम, बहुत अहम भूमिका अदा की जाए। अभी हालांकि जनरल सेक्रेटरी है वो भी रहेंगी, मुझे लगता है उसके अलावा इन्हें, क्योंकि इनकी हिमाचल में जो कामयाबी अगर देखी पार्टी ने, जिस तरह से इन्होंने हिमाचल में कामयाब किया, बीजेपी को मात दी, उसको देखते हुए मुझे लगता है इन्हें खड़गे साहब को कर्नाटक राज्य और उसके बाद किसी एक और मध्य प्रदेश या राजस्थान जैसे राज्य की जिम्मेदारी देनी चाहिए, क्योंकि प्रियंका गांधी अब सीख चुकी हैं कि दरअसल बीजेपी को पटकनी कैसे दी जा सकती है, किस तरह से स्थानीय मुद्दों को कांग्रेस अपने हिसाब से नैरेटिव गढ़ सकती है और बीजेपी को उसमें घुमा सकती है। इसलिए मुझे लगता है पहले तो कर्नाटक की जिम्मेदारी प्रियंका गांधी को मिलनी चाहिए, इसके अलावा फिर आगे जो और राज्यों के चुनाव होने उनमें से भी किसी बड़े राज्य की जिम्मेवारी प्रियंका गांधी को मिलनी चाहिए और मुझे लगता है मिलेगी भी। फिर मेरे दूसरे खिलाड़ी हैं ये श्रीनिवास बीवी। आप में से काफ़ी लोग इनको जानते होंगे, जो नहीं जानते मैं उन्हें बता देता हूं कि ये यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष है, राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीनिवास बीवी। श्रीनिवास बीवी वो नाम है जब भारत में कोरोना काल, कोविड का जब समय चल रहा था, उस वक्त सबसे ज़्यादा सुर्खियों में जो नाम था पॉलिटिशियंस में वो श्रीनिवास बीवी का था। इन्होंने इतने लोगों की मदद की उस वक्त, उन्होंने ना पार्टी देखी ना ये देखा कि बीजेपी का है, कांग्रेस का है, किसी और पार्टी का है, जिसने इनसे मदद मांगी इन्होंने मदद की, गैस ऑक्सीजन के सिलेंडर दिलाए, दवाइयाँ दिलाई, जिस चीज़ की ज़रूरत थी इन्होंने सबसे ज़्यादा काम किया था। उसके बाद फिर जब ईडी पूछताछ कर रही थी सोन-, सोनिया गांधी और राहुल गांधी से, उस दिन भी सड़कों पर यूथ कांग्रेस जो बिछ गया था वो इनकी वजह से बिछा था।
उसके बाद भारत जोड़ो यात्रा के दौरान आपको मालूम है कि सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन किसका रहा? यूथ कांग्रेस का रहा। आपने देखा यूथ कांग्रेस के कार्यकर्ता हर वक्त पूरे रास्ते में राहुल गांधी के साथ रहे और यूथ कांग्रेस का जो झंडे आपने देखे होंगे भारत जोड़ो यात्रा के विजुअल्स में कि किस तरह से सबसे आगे रहते थे, वो भी सारा जो किया धरा था या सारा जो जिम्मेदारी किसकी थी, श्रीनिवास बीवी की। इन्होंने बखूबी उस जिम्मेदारी को निभाया। उसके बाद अदानी के मुद्दे पे फिर दिल्ली में सड़कों पे उतरे, उस दिन भी आपने देखा। तो मुझे लगता है कि अब वक्त आ चुका है कि श्रीनिवास बीवी को भी यूथ कांग्रेस से निकाल के या यूथ कांग्रेस के साथ रहते हुए भी बड़ी जिम्मेदारी भी दी जाए। बड़ी जिम्मेदारी के लिए ये तैयार हैं, क्योंकि ये जानते हैं कि कार्यकर्ता को सड़क पे कैसे लाया जाता है, कार्यकर्ता को सड़क पे मोटिवेट कैसे किया जाता है। ये माहिर जो है वो श्रीनिवास बीवी इस चीज़ में माहिर हो चुके हैं और श्रीनिवास बीवी ये भी जान चुके हैं, कोविड में हमने देखा, जैसे मैंने पहले कहा कि लोगों के साथ कैसे जुड़ा जाता है। तो इसलिए मुझे लगता है कि इनकी भी अब वक्त आ गया है, इनकी ताजपोशी का वक्त या इनकी प्रमोशन का वक्त आ चुका है, इन्हें भी ज़रूर प्रमोट किया जाना चाहिए। तीसरे नंबर पर हैं कन्हैया कुमार। इनके बारे में बताने की ज़रूरत नहीं है, बेहतरीन वक्ता। जी हाँ, इस वक्त कांग्रेस में क्या पिछले चार पाँच महीने पहले तक सबसे ज़्यादा कमी किस चीज़ की थी? वक्ताओं की कमी थी। इस वक्त आपके पास प्रवक्ता बहुत अच्छे हैं, प्रवक्ता सब सुप्रिया श्रीनेत, पवन खेड़ा, रणदीप सुरजेवाला या और जितने भी आपके प्रवक्ता हैं सब बहुत अच्छे प्रवक्ता हैं। लेकिन वक्ता जिसको कहते हैं ना, जो वक्ता जो आपको रैलीज में या उसमें जो जनता को बांध के रखता है, उसमें बेहतरीन है मेरे हिसाब से कन्हैया कुमार। स्टूडेंट पॉलिटिक्स से लेकर अब तक अगर आप इनके सारे भाषण सुन लीजिए तो आप समझ जाएंगे कि जो एक बार इनकी बात सुननी शुरू करता है, इनकी बात पूरी खत्म हुए बगैर वो फिर इनसे हटता नहीं है, इनकी पूरी बात सुनता है। और भारत जोड़ो यात्रा के दौरान आपको मालूम है कन्याकुमारी से कश्मीर तक राहुल गांधी के साथ ये चले हैं और ये चले ही नहीं, सात जगह जगह पे इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करी, बहुत सारी जगह पे इन्होंने बीजेपी पे हमला भी बोला। और आए दिन आपने देखा होगा कि टीवी शोज़ में, डिबेट शोज़ में इस, किस तरह से ये बीजेपी के नेताओं पर हमेशा भारी पड़े हैं, ये भी किसी से नहीं छुपा है। ये न, ये प्रवक्ता से लेकर प्रधानमंत्री मोदी तक सब पे हमला करने के लिए तत्पर रहते हैं और अपने तथ्यों के साथ हमला करते हैं। इसलिए मुझे लगता है कि एक तो ये वजह है इनको प्रमोशन की या इनको किसी बड़ी जिम्मेदारी देने की। दूसरी वजह यह है कि देखिए कांग्रेस को अल्टीमेटली बिहार में तीसरे नंबर से ऊपर तो उठना है, अपने आप को मजबूत करना है पार्टी को, तो वहाँ भी अगर आप कन्हैया कुमार को कोई बड़ी जिम्मेदारी देते हैं तो उसका फ़ायदा आपको बिहार में भी मिलेगा। इसलिए मुझे लगता है कन्हैया कुमार की भी अब जो है बारी आ चुकी है या कन्हैया कुमार का भी वक्त आ चुका है कि पार्टी इन्हें बड़ी जिम्मेदारी दे। अगला नाम है ये, ये आप में से शायद बहुत सारे लोगों को नहीं मालूम होगा इनका, अगर नहीं मालूम तो मैं बता देता हूँ। इनका नाम है चैंडी ओमेन। ये कौन है? ये केरल के पूर्व मुख्यमंत्री ओमेन चैंडी के पुत्र हैं।
अब इनकी क्वालिफिकेशन क्या है? सिर्फ ये नहीं कि ये ओमन चंडी के पुत्र हैं, बल्कि इनकी क्वालिफिकेशन है कि ये कांग्रेस के डेडिकेटेड वर्कर हैं। और सबसे बड़ी खासियत बताऊं, ये अकेले शख्स थे जिन्होंने राहुल गांधी की यात्रा शुरू कन्याकुमारी से कश्मीर तक ना सिर्फ पूरी करी इनके साथ, बल्कि नंगे पैर पूरी करी। जी हाँ, ये ऐसे शख्स थे जिन्होंने नंगे पैर पूरी यात्रा पूरी की। बस श्रीनगर में जहाँ बर्फ़ मिली वहाँ पर शायद इन्होंने थोड़े से जूते पहने थे या चप्पल पहनी थी, मुझे नहीं मालूम वो कुछ पहना था, लेकिन बाकी इन्होंने 98% यात्रा नंगे पैर चलकर पूरी की थी राहुल गांधी के साथ। अब राहुल गांधी को ये समझना ज़रूरी, राहुल गांधी भी शायद जानते हैं क्योंकि आपको मालूम है राहुल गांधी अब केरल के दौरे पे गए थे, उन केरल राज्य वो जानते हैं कि हमेशा कांग्रेस के साथ रहा है। पिछले चुनाव में भी केरल अकेला राज्य था जिसने कांग्रेस को साथ दिया था पूरी तरह से। वहाँ ऐसा युवा चेहरा जिम्मेवारी के साथ देना ज़रूरी है। और मुझे लगता है कि अगर इनके फादर को भी ये बात कहेंगे तो शायद उनके फादर जो है ओमन चंडी, वो थोड़ा सा उम्र के हिसाब से थोड़े से अपने आप को पीछे भी कर लेंगे अगर आप इनको जिम्मेदारी देते हैं। तो मुझे लगता है कि ना सिर्फ इसलिए कि ये जो है वो उनके पुत्र हैं इसलिए इन्हें जिम्मेदारी देनी चाहिए, ना सिर्फ इसलिए कि केरल से इसलिए जिम्मेदारी देनी चाहिए, बल्कि इसलिए भी कि जो इन्होंने करके दिखाया भारत जोड़ो यात्रा के दौरान, वो कांग्रेस के जो ग्रास रूट कार्यकर्ता उनके लिए एक बहुत बड़ा संदेश था कि अगर एक मुख्यमंत्री का बेटा ये कर सकता है तो हम क्यों नहीं कर सकते। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि इनके जो मेहनत है उसको रिवॉर्ड किया जाए। ये एक और युवा चेहरा है, ये है जिग्नेश मेवानी। आपको मालूम है गुजरात चुनाव आपने देखे होंगे तो गुजरात में चेहरा कांग्रेस का फिलहाल यही थे। बहुत कोशिश की इन्होंने इस बार वहाँ गुजरात में कांग्रेस को अच्छा कराने की, लेकिन आपको मालूम है वहाँ क्या हुआ कैसे हुआ। तो इनकी जितनी मेहनत है मुझे लगता है उतनी मेहनत जिन्होंने इन्होंने जितनी मेहनत की उसको सल्यूट किया जाना चाहिए, उसकी उनकी मेहनत को उनकी मेहनत की तारीफ़ की जानी चाहिए। और अब मुझे लगता है वक्त आ चुका है कि इन्हें गुजरात से निकाल कर नेशनल पॉलिटिक्स में या नेशनल परिदृश्य में लाया जाए, क्योंकि अगर इनको नेशनल परिदृश्य में लाया जाता है तो आपको गुजरात का एक अच्छा चेहरा मिल जाएगा। गुजरात से वैसे भी कांग्रेस के पास कोई अभी इतना बड़ा चेहरा नहीं है कि जो आपको प्रधानमंत्री के गृह राज्य, अमित शाह के गृह राज्य में टक्कर दे सके। मुझे लगता है अगर जिग्नेश मेवानी को आप अभी से सेंट्रल प्लेटफॉर्म पे ले आते हैं तो अगले जो गुजरात चुनाव है उसके लिए भी आपको एक चेहरा मिल जाएगा और साथ ही साथ गुजरात में पार्टी का वेटेज बढ़ेगा। इसलिए मुझे लगता है ज़रूरी है कि जिग्नेश मेवानी को सेंट्रल लीडरशिप में लाया जाए और साथ ही साथ मुझे लगता है इन्हें ये भी रिवॉर्ड मिलना चाहिए कि इनके साथ जो आए थे कल्पेश ठाकुर और हार्दिक पटेल, आपको मालूम है वो कांग्रेस छोड़ के भी बीजेपी का दामन थाम लिए, लेकिन ये अकेले शख्स थे जिन्होंने कांग्रेस को नहीं छोड़ा। हालांकि इनके साथ क्या क्या हुआ, इन्हें असम पुलिस तक गिरफ्तार करके ले गई, लेकिन इन्होंने कांग्रेस का साथ नहीं छोड़ा। तो मुझे लगता है ऐसे आदमी को भी रिवॉर्ड मिलना बहुत ज़रूरी है।
अगला चेहरा है दीपेंद्र हुड्डा का। आप कहेंगे कि ये तो भूपेंद्र हुड्डा के बेटे हैं, इनके पिता तो पहले ही पार्टी में इतने सीनियर पोस्ट पे हैं, तो इनको क्यों लेना। जी हाँ, मैं मानता हूँ दीपेंद्र हुड्डा जो है वो भूपेंद्र हुड्डा के बेटे हैं, लेकिन मेरा ये कहना है, मेरी जो मेरी जो राय है या जो मेरा जो तर्क है, मेरा तर्क ये है कि इन्हें अगर आप कोई अहम पोजीशन पे लाते हैं, कोई अहम पद देते हैं, तो इसका मैसेज युवाओं में भी जाता है और साथ ही साथ हरियाणा में, क्योंकि 2024 में साथ ही साथ विधानसभा चुनाव होने, वहाँ पर भी बहुत तगड़ा मैसेज जाएगा। हालांकि रणदीप सुरजेवाला हैं आप कहेंगे, लेकिन मुझे लगता है रणदीप सुरजेवाला वो मास लीडर नहीं है जो ये हैं और इनके पिता हैं। और अगर ज़रूरत पड़े तो मुझे लगता है कि इनके पिता भूपेंद्र हुड्डा को भी ये संदेश देने की कोशिश की जाना चाहिए कि या तो आप राज्य तक सीमित रहिए या हो सके तो थोड़ी सी अपने आप को काम डाउन करके इन्हें आगे बढ़ने का मौका दीजिए, क्योंकि इनमें पिता की क्वालिटीज़ है। मैं इसलिए बोल रहा हूँ इनमें पिता की क्वालिटीज़ हैं, ये लोगों से जुड़ना जानते हैं, जाट चेहरा है, जाट चेहरा के बगैर आपको मालूम है, जाट चेहरा के बगैर हरियाणा में कांग्रेस को रिवाइवल नहीं हो सकता। पिछली बार भी भूपिंदर सिंह हुड्डा काफ़ी नज़दीक तक ले गए थे, लेकिन लास्ट मोमेंट पे जो है वो थोड़ी सी कमी रहेगी क्योंकि उनका नाम अनाउंस करने में कांग्रेस ने देरी कर दी थी। लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि अगर वहाँ पर भूपेंद्र हुड्डा को आप कमान दे भी देते हैं कि चलिए आप जो है आपके नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा 24 का विधानसभा चुनाव, लेकिन सेंटर में भी तो आपको हरियाणा से कोई रिप्रेजेंटेशन चाहिए। आपने रणदीप सुरजेवाला को ठीक है राज्यसभा में भेज दिया, लेकिन मुझे लगता है कि जो कोर टीम है, राहुल गांधी की कोर टीम है, उस कोर टीम में इनकी जगह बनती है। इनकी जगह बढ़ने से ना सिर्फ हरियाणा के जाटों को संदेश देते हैं, आप वेस्टर्न यूपी में भी जाटों को संदेश देते हैं और राजस्थान के जाटों पर भी आप जो है वो एक संदेश पहुंचाने की कोशिश कर सकते हैं। अब कुछ चेहरे ऐसे हैं जो दोनों ही जगह पर एडजस्ट हो सकते हैं। या तो आप उन्हें राष्ट्रीय पटल पे ले आइए, वहाँ भी वो उपयुक्त साबित हो सकते हैं, राहुल गांधी की टीम में उपयोगी साबित हो सकते हैं, या उन्हें आप प्रादेशिक जो राज्य स्तर की इकाई है उनमें जिम्मेदारी दे दीजिए, उनमें अहम जो है इनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दीजिए, वहाँ भी काम के साबित हो सकते हैं। इसलिए उनमें सबसे पहला नाम है ये सचिन पायलट। मुझे लगता है अब वक्त आ गया है, राहुल गांधी हो चाहे वो मल्लिकार्जुन खड़गे हो, सचिन पायलट की स्थिति क्लियर होनी चाहिए। सचिन पायलट को अब साफ पता लगना चाहिए कि असल में पार्टी के लिए उनके पास क्या है और पार्टी उनसे क्या करवाना चाहती है और पार्टी उनके लिए क्या कर रही है। सचिन पायलट ने हिमाचल इलेक्शन में भी प्रियंका गांधी के साथ कंधे से कंधे मिलाकर पूरा काम किया, इसका गवाह मैं खुद हूँ, मैंने भी देखा है। उसके अलावा सचिन पायलट आपको देखा भारत जोड़ो यात्रा में भी जगह जगह पर राहुल गांधी के साथ शामिल हुए। अब क्योंकि बीजेपी इसी को बुना रही है कि राजस्थान में तो लड़ाई चल रही है, Gehlot versus Pilot, Gehlot versus Pilot, अब वक्त आ चुका है कांग्रेस को स्थिति साफ करनी चाहिए। और मेरी राय मेरी राय अगर माने कांग्रेस तो मुझे लगता है गहलोत साहब को ये टर्म पूरा कर देना करने देना चाहिए और कांग्रेस को कह देना चाहिए कि गहलोत साहब अब आप जो हैं वरिष्ठ नेता हैं, आपने वहाँ राज्य स्तर पर अपना काम कर लिया, अब आपको अगर आगे कंटिन्यू करना है तो आप राष्ट्रीय परिदृश्य में आइए, आप दिल्ली आइए और राजस्थान की कमान अब सचिन पायलट को सौंप दीजिए।
क्योंकि मुझे लगता है अगर 24 में आप अशोक गहलोत के नाम पर जाएंगे तो फिर आपको गुटबाजी का सामना करना पड़ेगा। और दूसरी बात है, एंटी इनकम्बेंसी बहुत ज़बरदस्त आपको देखनी पड़ेगी राजस्थान में। और अगर आप सचिन पायलट जैसे फ्रेश फेस के साथ चुनाव में जाते हैं तो इसका एक तो एंटी इनकम्बेंसी का फैक्टर कम हो जाता है और दूसरी बात लोगों को दूसरा ऑप्शन मिल जाता है। और लोगों को आज की डेट में मैं मानता हूं इस बात के कि आज की डेट में, मैं पहले भी ये बात कह चुका हूँ कि युवाओं से ज़्यादा लोग कनेक्ट होते हैं, युवाओं को ज़्यादा लोग चाहते हैं। इसलिए मुझे लगता है युवा चेहरा अगर आप देंगे 2023 के जो चुनाव है विधानसभा चुनाव में गहलोत की जगह सचिन पायलट का नाम देंगे तो कांग्रेस को फ़ायदा होगा। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि खड़गे साहब और जो राहुल गांधी हैं और जो कांग्रेस के जो थिंक टैंक है उन्हें अब सचिन पायलट की स्थिति साफ कर देनी चाहिए। सचिन पायलट को कह देना चाहिए कि आपका ये रोल रहेगा। एक और नाम है राजस्थान से ही, जी हाँ, यह है दिव्या मदेरना, एमएलए हैं वहाँ पर। आपने भारत जोड़ो यात्रा में देखा होगा कि बहुत सारे चैनलों ने इनकी कवरेज की कि खूबसूरत चेहरा है जो राहुल गांधी के साथ चल रहा है इस यात्रा में, आखिर तक चला, ये वही है। मैं इसलिए नहीं कह रहा कि खूबसूरत चेहरा है इसलिए इनको शामिल कर देना चाहिए या महिला है इसलिए शामिल कर देना चाहिए, जी नहीं, मैंने इनको बोलते हुए सुना है। आप देखिएगा, खास करके जब राजस्थान फियास्को हुआ था, जब गहलोत और वो जो सारा मामला हुआ था आपके सामने, अभी जब अध्यक्ष चुना जाना था, गहलोत साहब को अध्यक्ष चुनाव लड़ने के लिए कहा गया था, उसके बाद जो सारा हुआ, उस वक्त जिस तरह से ओपन स्टैंड दिव्या मदेरना ने लिया था, किसी कांग्रेस के नेता ने और नहीं लिया था। इन्होंने साफ कहा था कि जो है वो अशोक गहलोत जो कर रहे हैं वो हाईकमान की जो है वो हाईकमान के आदेश की पालन नहीं कर रहे, हाईकमान के खिलाफ बगावत की बात कही कही थी कि एक किस्म की बगावत है। इसलिए मुझे लगता है कि एक तो इनकी वाकपटुता वाकपटुता और दूसरी बात ये जिस खानदान से आते हैं, इनके पिता भी बहुत सीनियर कांग्रेस के नेता रहे हैं, इस खानदान की एक जड़ है वहाँ राजस्थान में, अपनी एक पकड़ है। इन दोनों परिदृश्यों से मुझे लगता है इन्हें आप बेशक कांग्रेस की जो वर्किंग कमेटी है या कांग्रेस के बड़े उसमें मत दीजिए, बेशक राज्य में भी मत लीजिए, राज्य में आप, मैं कह रहा हूँ सचिन पायलट को दे दीजिए कमान, लेकिन इन्हें मुझे लगता है महिला कांग्रेस में या फिर यूथ कांग्रेस में, दोनों में से किसी एक जगह, मुझे खास करके महिला कांग्रेस में मुझे लगता है बहुत अहम जिम्मेदारी दी जानी चाहिए, क्योंकि महिला कांग्रेस का रोल भी अब इस एक साल में बहुत अहम होने वाला है। देखिए, जब बात आती है ना महंगाई की, सिलेंडर महंगा हो गया, गैस महंगी हो गई, बीजेपी ने भी किसको उतारा था, अपनी महिला विंग को उतारते थे। स्मृति ईरानी आपको मालूम है ना, सिलेंडर लेकर बैठती थी सड़कों पे। वो राजनीति है, वही भारत की राजनीति है। इसलिए उस राजनीति का जवाब उसी तरह से देने के लिए मुझे लगता है दिव्या जैसे नेता जो है इनको एक जिम्मेदारी देना बहुत ज़रूरी है, चाहे आप महिला विंग की जिम्मेदारी दीजिए, क्योंकि महिला विंग बहुत अहम होता है। महिला विंग आज की डेट में हिमाचल में अगर कांग्रेस ने कामयाबी हासिल की है ना, तो आप प्रियंका गांधी से अगर कभी मिल मौका मिले तो पूछिएगा कि महिला विंग ने कितना अहम रोल अदा किया उनके साथ, क्योंकि महिलाओं के साथ कनेक्ट किया प्रियंका गांधी ने, और महिलाओं के साथ जुड़ना महिला विंग की जो है वो जिम्मेदारी से ही, महिला विंग के सहयोग से ही संभव हो पाया।
इसी महिला विंग को या इसी महिला कार्ड को जोड़ते हुए मेरा दूसरा नाम है, अगला नाम है अलका लांबा। ये अलका लांबा आपने सुना होगा, प्रवक्ता है, बहुत बढ़िया बोलती है, बहुत धज्जियाँ उड़ा देती है बीजेपी के प्रवक्ताओं की। इनको रैलियों में सुनिए, रैलियों में बहुत अच्छा बोलती हैं। इनको भी मैं कहूँगा कि आप इनको बेशक जो है वो केंद्रीय उसमें मत लाइए, पटल पे मत लाइए, प्रवक्ता भी ना रखिए। इनको प्रवक्ता से ऊपर जाने का वक्त आ गया। और मेरी राय ये है, अगर मेरी राय माने कि देखिए दिल्ली में कांग्रेस का क्या हाल है किसी से नहीं छुपा है। शीला दीक्षित महिला थी, उन्होंने पार्टी को कहाँ से कहाँ तक पहुँचाया, दिल्ली में पंद्रह साल तक उनको हिला नहीं पाया कोई। अब मुझे लगता है वो रोल अलका लांबा प्ले कर सकती है। देखिए छात्र राजनीति से निकली हैं ये, स्टूडेंट पॉलिटिक्स से जो निकलता है ना नेता, वो बड़ा घाघ नेता होता है। एक बात सुनिएगा आप, स्टूडेंट पॉलिटिक्स से निकला हुआ नेता दरअसल ये और कुछ जाने ना जाने ये बात जरूर जानता है कि लोगों के साथ जुड़ा कैसे जाता है, लोगों की नब्ज़ कैसे पहचानी जाती है। लोगों की नब्ज़ पहचानना इनको आता है स्टूडेंट पॉलिटिक्स के समय से लेकर अब तक, आप में भी रही तब भी। मुझे लगता है दिल्ली की कमान अलका लांबा को अगर दे दी जाए तो देखिए इतने एक्सपेरिमेंट कर लिया आपने दिल्ली में, फिर भी कोई कामयाबी नहीं रही, क्यों ना एक और एक्सपेरिमेंट किया जाए। अलका लांबा यंग चेहरा है, महिला है, अच्छी बोलती हैं, अच्छा जो है वाद विवाद करती हैं, अच्छी पकड़ है, स्टूडेंट पॉलिटिक्स से निकली है, इतनी सारी क्वालिटीज़ हैं, तो क्यों ना एक चांस इन्हें दिया जाए और क्यों ना दिल्ली की कमान अलका लांबा को सौंप दी जाए। मेरी ये राय है, बाकी खड़गे साहब की राय क्या हो सकती है, हो सकता है अलग है, लेकिन अगर मैं खड़गे साहब की जगह होता तो मैं शायद इन्हें ये जिम्मेदारी देता। अब ये सारे चेहरे जो मेरे हिसाब से मुझे लगता है जिनकी जिम्मेदारी का वक्त आ गया है, वो क्यों है, वो क्योंकि बहुत ज़रूरी इसलिए, जैसे मैंने पहले कहा कि इस वक्त कांग्रेस ऐसी टीम है जो फ्रंट फुट पे अटैकिंग क्रिकेट खेल रही है, अटैकिंग गेम खेल रही है, और अटैकिंग गेम खेलते ही आपको लिख रहा है कि सामने बीजेपी थोड़ी थोड़ी डिफेंसिव मोड पे आती जा रही है। पिछले आठ साल से नौ साल से बीजेपी एक अकेली अकेली टीम है, दस साल से अकेली पार्टी है जो लगातार अटैकिंग गेम खेल रही है, और कांग्रेस डिफेंसिव थी, कांग्रेस अपने बचाव करती रहती थी, बचाव करती थी। लेकिन पहली बार ऐसा हो रहा है कि कांग्रेस भी अटैकिंग खेल रही है और सामने वाली जो टीम है वो भी अटैकिंग खेल रही है, लेकिन अब वो डिफेंसिव मोड पर जाती जा रही है। अब डिफेंसिव मोड पर जाने का सबसे बड़ा उदाहरण ये है कि राहुल गांधी ने एक, एक ऐसा शॉट खेला जब प्रधानमंत्री मोदी और अडानी के संबंधों को लेकर सदन में सवाल उठाया तो प्रधानमंत्री डिफेंसिव मोड पे आ गए। प्रधानमंत्री के डिफेंसिव मोड पे आने के दो एग्जाम्पल आपके सामने, एक तो ये कि उनके चेहरे पे गुस्सा साफ दिख रहा था, और दूसरी बात राहुल गांधी पे जो निजी हमले उन्होंने किए वो इंसान तभी करता है जब वो डिफेंसिव मोड पे आ जाता है। इसीलिए आपको मालूम है राहुल गांधी ने पूरी यात्रा में उनसे सवाल पूछा गया कि जब आपको पप्पू कहा गया, ये कहा गया, तो आपको कैसा लगता था? तो राहुल गांधी ने कहा कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता था, मेरी जो मर्जी इमेज बनी मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा। लेकिन प्रधानमंत्री ने जो उस दिन उनके सरनेम को लेकर जो सवाल उठाया, अब राहुल गांधी भी कहने लगे हैं कि प्रधानमंत्री ने मेरी सदन में बेइज्जती की है, मेरी सदन में अपमान किया है। क्यों? क्योंकि राहुल गांधी भी जानते हैं कि वो डिफेंसिव मोड में आ गए हैं और ऐसे में राहुल गांधी को मालूम है कि उन्हें प्रधानमंत्री की कमज़ोर नब्ज मिल गई है। अब ऐसे में वो ढील नहीं छोड़ सकते, ढील नहीं छोड़ सकते क्योंकि ढील छोड़ी तो प्रधानमंत्री फिर से अटैकिंग मोड में आ जाएंगे। ऐसे में राहुल गांधी भी अब भुनाने लगे हैं जो प्रधानमंत्री के शब्द हैं। दूसरी बात, बीजेपी की मजबूरी यह है कि बीजेपी कभी भी ये एक्सेप्ट नहीं करेगी कि दरअसल मुकाबला 24 में राहुल बनाम मोदी है। वो राहुल गांधी को कभी भी पब्लिकली एक्सेप्ट नहीं कर पाएगी कि राहुल ये माने कि हाँ राहुल से मोदी का मुकाबला। वो हमेशा राहुल को नीचा दिखाने की कोशिश करेंगे, वो कहेंगे कि राहुल गांधी कहीं भी मोदी के आसपास नहीं टिकते हैं। ऐसे में राहुल गांधी भी जानते हैं, कांग्रेस भी जानती है, मैं भी जानता हूँ, आप भी जानते हैं कि अब आने वाले दिनों में बीजेपी और गलतियां करेगी, बीजेपी और डरी हुई है। इसी डर का आपको उदाहरण देखना है तो त्रिपुरा में जाइए, जहां पर छोटी सी राज्य है, छोटा सा राज्य है, वहां बीजेपी की सरकार है। उसके बावजूद प्रधानमंत्री, गृह मंत्री और राष्ट्रीय अध्यक्ष तीनों वहाँ चुनाव प्रचार में डूबे हैं। मेघालय में चुनाव प्रचार कर रहे हैं, नागालैंड में चुनाव प्रचार है, छोटे छोटे राज्यों में प्रधानमंत्री को उतरना पड़ रहा है पार्टी को बचाने के लिए। वो इसलिए क्योंकि वो जान चुके हैं कि अगली टीम एग्रेसिव होकर खेल रही है, अटैकिंग गेम खेल रही है और हम डिफेंसिव मोड पे आ गए हैं। इसलिए मुझे लगता है कि ये आइडियाज़ की कमी की वजह से ही बीजेपी इस वक्त जो बीबीसी जैसे संस्थान के दफ्तरों पे जो रेड करवा के, जो सर्वे करवा के जो हरकतें कर रही है, वो इसी फ्रस्ट्रेशन का एक नतीजा आपके सामने दिख रहा है। और ये पता है कि आपको मालूम है कि इसका नेगेटिव असर ही पड़ेगा, उसके बावजूद भी बीजेपी ने ये काम किया। तो आदमी ऐसे काम तभी करता है जब उसे कोई और रास्ता नज़र नहीं आता, दिमाग में फ्रस्ट्रेशन पूरी तरह से भर चुकी होती है। तो इसलिए मुझे लगता है कि कांग्रेस को खेलना एग्रेसिव है, जो स्टांस अभी लिया है उसी तरीके से खेलना है, 24 तक के इसी तरह से खेलना है, लेकिन साथ ही फिर वही बात, खेलने के साथ साथ उस खेल के अनुरूप टीम भी बनानी होगी, तभी आप मैच जीत पाओगे। आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। पसंद आएगा तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नमस्कार।